नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत सुवागत है आप नियूज 18 अंडिया देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूँ रुबिका लियाकत अगर मैं आपसे कहूं कि मैं दुनिया की सबसे बड़े रेस्क्यू और रिहाबिलिटेशन सेंटर में खड़ी हूँ तो आपके जहन में क्या आएगा हो सकता है आप किसी डिवलप नेशन के बारे में सोचे शायद आपके जहन में अमेरिका आजाए या रशा आजाए लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि मैं हिंदुस्तान की बाद करे जहां पर दुनिया का सबसे बड़ा रेस्क्यू सेंटर है शेल्टर है नाम है उसका वंतारा और उस वंतारा के दिल में धड़कता है वो दिमाग वो चहरा जो आज हर किसी के जहन में समाया हुआ है मैं इस वक्त इन्वाइड करना चाहती हूं धीरुबाई अंबानी के पो सबसे पहले तो इस खूब सूरत प्रोजेक्ट के लिए आपको धेर सारी बधाया यह आपका पैशन है के प्रोफेशन है यह मेरा पैशन है और यह तो मेरा एक हमने यह पूरा यह सोच रचाया था बच्पन से ही माता जी ने मुझे सिकाया था हम जानवर का और अलग- माता जी मेरे से पहले जब वो छोटे थे उन्होंने 20-25 कुतों को पाला था घर पे और मुम्मई के लिए वो तो बढ़ी बात होती है 20-25 कुतों घर पे फ्लैट में रखना सांटा क्रूज में रहते थे वो उनके शादी से पहले और माता जी ने मुझे सिखाया कि जो बेज ऐसे चीज है जो आदमी को बहुत सारा पुनिया प्राफ्ट करा सकता है तो इस इस विचार से हमने ये काम पचपन से चालू पचपन में हमने domesticated animal जो पालतू जानवर है गाई, भैस, बकरी, मुर्गिया, खरगोश, जो सूर सब से हमने चालू की थी मुंबई में, करजत मे सो एकर में हमने उस समय एक लाख पालतू जानवर का चालू किया था, फिर हम सोचे जाम नगर कैसे आना हुआ, मतलब आप कहा रहे हैं करजत में थे, मुंबई में सब कुछ आपके पास था, मा ने बचपन से एक एक पूरा बेज बना कर रखा था, अनन्त अंबानी जाम न जाम नगर में दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी बना है, पिता जी ने वो सपना साहकार की, दादा जी की, पिता जी ने यहां खुद जाम नगर में दस से बारा साल रहकर यह रिफाइनरी बनाए, जो दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी है, अब यहां न्यू ए पर एक जंगल खड़ा कर दिया, आप तो एरपोर्ट से आये होगे, तो आजु बाजु में आपने देखा होगा कि पूरा बंजर जमीन है, पर यहां आप देखोगे तो आपको जाड़ी जाड़ देखा जाएगा, तो माता जी ने यह पूरा बहुत मेहनत की, 1995 से, बच्पन स इसे लिए, ऐसे टांशिप बनाए है, जैसे आप अगर वहां जाओगे तो आपको लगे कालिफोर्निया में होगे, आप तो देखी होगे, कालिफोर्निया में है, आणी यहां पर तेमटरिचर जो है वो गिर गया है, और मैंने कुछ लोगों से बात की है, उन्हों ने कहा ह भर्याली देखती है हर जगा पर, हमने टोटल यहां साड़े आठ करोड जहाड लगाए है, माता जी और पिता जी ने, साड़े आठ करोड रिफाइनरी तो ही, पर साथ साथ में यहां दुनिया का सबसे बड़ा आम का बगीचा भी बनाया गया है, वो जो तस्वीर हमने दे होचा कि यहां पर जा तो जब मेरे पापा हमें हमेशा जंगल ले जाते थे, रंथंबोर, गीर, बांदवगड, काजी रंगा, पेंच, हम सब बच्पन में जंगल, पापा खाली एक ही समय है, पापा हमें चुट्टिया में लेके जाते तो जंगल होता था, हम और कहां चु मचता गया, मैंने सोचा कि वाइड लाइफ के लिए कुछ काम किया जाना चाहिए, मैं मेक्सिको गया, मेक्सिको में तो सर्किस अभी भी अलाउट थे, मेक्सिको में ऐसे थे कि शेर के लिए खाना नही था और शेर भूके मर रहे थे, मैंने सोचा कि हमें कुछ करना कभी बहुत दिकत में आ जाती, कभी एक्सिदेंट हो जाता है, कभी कुवा में गिर जाता है, कभी तो cancer हो जाता है, तो हमें यह सोचा कि वाइड लाइफ के लिए पशु के लिए जो साधारन पशु है, जो farm animals जिसे हम कहते हैं, उसके लिए तो बहुत सारे लोग काम करते हैं वाइड लाइफ के लिए बहुत कम लोग हैं, इसलिए वाइड लाइफ के लिए कछ करने का सोचा, तो जिब अनन्द अम्बानी के मन में यह विचार आया, तो वो पहला शक्स कौन था, जिसे आपने जाकर यह बताया, कि मैं ऐसा कुछ करना चाहता हूं, और उसका reaction क्या थ ममी थे, ममी को मैंने बताया, ममी ने पहले बाद कि इसलिए आपको टीम ज़रूर, अकिले आप नहीं कर सकते हो, तो आप एक टीम खड़ा करिए, पापा के पास कया, तो पापा ने बोला कि अगर करना है, तो दुनिया का सबसे अच्छा करिए, करना है, तो जो भी करना है, कि आपने पूरा घुमाई होगा, अभी तो मैं दुनिया का अच्छा बोले कि अभी तो आप खाली 10 या 35 फिसीदी ही खतम हुआ है, बहुत समय लगे, और मुझे अपने दर्शकों को अगर अनन जी ये बात अगर मैंने नहीं बताई तो ये नाहिंसाफी होगी, पिछले 7 गंटे से अनन तंबानी हमारे साथ है, हम पूरे इलाके में घूम रहे हैं, इनफाक्ट अभी तो हमने अनन जी खुद बता रहे हैं कि 40% ही घूमा है, कितना बड़ा ये इलाका है, यहां कितने आप जानवर लेकर आए हैं, कितनों को बचा है अभी तक हमने ये 2000 से 2500 एकर मे हैं, बनाया है rescue center, यहां का hospital जो है, इसमे 6 surgery centers है, inpatient ward है, outpatient ward है, MRI machine है, जो मेरे हिसाब से इंडिया में एक ही है, CT scan है, जानवरों के लिए, robotic surgery machines है, lab है, जिसमें 100 से जादा वेजनानिक काम करते हैं, और laboratory specialist भी यहां काम करते हैं, मतलब वो सुवधाएं ऐसी हैं कि आप, आप किसी शांदार five star, जो human beings के hospital होते हैं, वो भी कम पढ़ जाएंगे, मैं सच बता रही हूँ, इतनी शांदार यहां पर सुवधा है, लेकिन कितने जंगली जानवरों को आपने rescue किया है, अब तक हमने यहां 25,000 से जादा जंगली जानवरों को rescue किया गया है, और हमें बहुत स forest department का बहुत सारे अलग-अलग forest department का हमने मदद की, उन्होंने भी हमें बहुत support किया, हमें देश के हर एक forest अधिकारी, उनके करमचारी से अधिकारी, सब का बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उनके कारण हमारे जंगल बचे हो है, अनन जी मैं यह सोच रही हू अपना सब कुछ बसाना पसन्हे है। आप ज्यामनगर आगए। आप ज्यानगर मेही हूए। आप ज्यानगर के साथ कम और जैनवरों के pasनों है। यह मैं gelecek ज्यान जानवर जीता हूँ dolor हा है। और मैं यही सोचता हूँ कि मैं कितने जानवर को दिन में बचा सकता हूँ मैं सोचते हूँ आज कितना का मैंने भला किया और मैं कितने का भला कर सकता हूँ और इससे मुझे अच्छे सी नीद आ जाती है मैं आठावी साल का हूँ मैंने आठ साल के उमर से ही यह काम चालू कर दिया था और स्कूल से छुटता था तो मैं इधर ही करता था सबस्क्राइब करते हैं। और मैं तो साथी भी जमनगर में ही कर रहे हैं। मैं मैं अगूमित धान गाहार की कर रहे हूं। क्यृकि उनका घर यहां है और हमारा भी हम गुजरात के है महाराष्टर भी हम यह तो प्रिएडिंग यह हो रहा है राहे शाधी घर हो शाधी किपिरेंग भीगशां होगा होदश्य के सथी वो भी एक पहुत बड़े जानवर प्रीमी है और कबी यह नहीं बुलती है कि आप कıkनी बहुत समय में पर समय नहीं बचला है काम के बाध में इस पर लगा रहता हूं तो इस पर लगा तो साथ साथ में मुझे मदद करते हैं अगर कोई जानवर बेमार है तो हमारे जो वैद जो हमारे पशूवेध है, उनसे बात करना, कभी-कभी अगर मैं अविलेबल नहीं रता हूँ, यहां, तो वो खुद पशूवेध से बात कर लेते हैं, वो खुद हमारे जो ट्रस्ट के मैनेजर्स हैं, उनसे बात करने में- aggiख अब लेते हैं, वो मेरी सबसे बड़ी प्रेइर ना रही है ममी ने बच्पन से ही मुझे सिखाया और वो खुद मतलब ममी ने हमें कभूतर मानजा से कट जाते थे ममी जब हम छोटे थे ममी उनको घर पे लाते थे ममी पालते थे उनका पौशन करते थे मम्मी ने घर पे एक बाज का बच्चा जब छोटा था गिर गया था जाड से उसको भी बढ़ा किया और छोड़ा मम्मी ने हमें नीचे घर पे हमारे बहुत बिल्ली होते हैं सब बच्चे लोग में मेरे भाई मेरे बहर जाते तो घर दूर्णव कर दे कर जाते थ.'" गनेश जी जो है उनकी मूर्थी आपने यहां पर स्थापत की हुई है सैक्डो हाती जो है आपने रेस्क्यू किये हैं आप अलग-अलग इलाकों से रेस्क्यू करके वाइल कैट्स को भी लेकर आए हैं इनफाक प्रदान मंत्री नरेंज मोदी का भी प्रोजेक्ट टाइगर क के लिए किया है और जो वाइल लाइफ के विशय में किया है मैं मानता हूं कि उन्होंने एक बहुत बड़ी काम किया है कि चीता प्रोजेक्ट को सफल किया प्रोजेक्ट लाइन जो गीर में है जो एक्दम दुडलब है उनके कारण सफल उन्होंने ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ाया था, और हम सब उनसे प्रे मिर्ना लेता है अगर उनका, प्या 1.5% भी जाल बहु उनसे जो प्रे मिलती है अलगी मसifiques होता है अलयगी पावर आजाता है कि हम और कुछ करें जब भी हम उनको टीवी पर सुनते कि प्रजेक्ट लाइन जब चीता है तो बहुत खुशी होई तब आपने रिलेट किया था इस बात से जो भारत से चले गए थे उनको वापिस लाना बहुत बड़ी बात है तो यह जो उनने किया यह एक बहुत पाबिले तारीफ बात है अनंत अमानी का पैशन पूरे देश को समझ में आ गया है लेकिन इस पैशन को क्या और आप पढ़ देंगे और इसका कोई मुकाम है या जामनगर तक यह सीमित रहना है तो हम जामनगर में एक ऐसे केंद्र बनाना चाहते है कि हम कपैसिटी बिल्डिंग यहां से करें हम यह जितने भी हमारे वेद जो पशुवेद है उनको हम पूरे भारत में भेज़ें यहां सिखा कर कि भारत में ऐसे हमारा यह मकसद रहेगा एक भी एंडेंजर जानवर बिमारी से ना हमरे कैप्टिविटी में और जितना हो सके उतना हम दुसरे को मदद करें कापैसिटी बिल् नमबर वन बने और भारत इसमें एक लीडिंग स्टैटिजिस्ट बने और भारत में हम चालू करें कि वाइल लाइफ कैसा इसमें बून-बून से सागर बनता है तो हम यह चाहते है कि जामनगर एक ऐसा हॉस्पिटल लाब अपने देखा ऐसे बने कि जहां होगा और रेस्क अपनी मा से आप चाहेंगे कि ऐसे लाखों अनन्त पैदा हों हिंदुस्तान में लेकिन उसके लिए आपको इंस्पायर करना भी जरूरी है तो एक आम आदली जो यह जानना चाहता है देखना चाहता है कि आपने किस तरीके की फैसिलिटी बनाई है वो आसकता है यहां पर जी बिल्कुल अब हम जैसे जानवत पर सेटल हो जाए हमारा जूलोजिकल पाक खुलेगा हमारा हॉस्पिटल के लिए हम एक विजिटर गैलरी बनाएंगे और यह नौट फॉर प्रॉफिट है यह बिल्कुल सेवा का कार्य है जैसे मैं आपको का यह प्राणी संग्रालय न कि हम कॉलेजेज और स्कूल के बच्चे के लिए एक एडुकेशन हब यहां तयार करें कि उनका विजिट करा है और इस पर काम चालू है और जल्दी ही जनता इसका लाब ले पाएगी हिंदुसान हमेशा से इस बात पर फक्र करता है कि वसुदेव कुटुमकम के आप अगर देखोगे तहां मौलेरे जिस हैं जी भगवान जो भी है भगवान के काड़न हम सब है शर्कृष्ण कहते थे हाती घोडा पाल की जय कनेया लाल की और शर्कृष्ण के सबसे प्यारे होते थे गाई हाती घोडा और हमारे हर एक देवता या देवी हरे का वहन जा सेवा करने का मौका बहुत कम लोगों को मिलता है तो मैं भगवान से बहुत धन्यवान मांगता हूं और बहुत आभार हूं और जो आप की बातों में जहल्क्ती भी है हम ने देखा कि आप इन रागी की हैटगे फहले नमग्वे से विजदे बेंगा है उनको आजाद किया है उनको आगे बढ़ाया है उसके लिए आपको खूब सारी शुबकाम नाए और अपना ख्याल रखिएगा और उन तमाम जार्वरों का जो हमेशा से परिशान रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद बहुत धन्यवाद दुनियानू सवथियू मोटू जे रेस्क्यू सेंटर छे वनतारा तेनी महीती आपता ननतंबाणी ने सांबढ़्या नोन फ्रोफिट अने खास्तो जे जानवर हो छे जे प्राणी हो छे एवनी कई रीते तिया देखरें के थाए छे आने एर रेस्क्यू सेंटर मां काया प् मशीनरी हो थी सार्वार आपाई छे तेनी पड़ते मने महीती आपी